तो बच्चों एक क्वेश्चन दिया गया है, ये क्वेश्चन कबाड़ छाप क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि चार पॉइंट चार्जेस रखे हुए हैं। इस तरीके से आपने एक स्क्वायर ले लिया और ये इस स्क्वायर के डायगोनल्स है, ठीक है। इस स्क्वायर का नाम हम ले लेते हैं ए बी सी और डी। हमने इस तरीके से ए बी सी डी करके ये स्क्वायर आपका बना लिया। अब बच्चों आपको मैं बताऊं कि ए के पास यहां पर जो चार्ज है वो है टू माइक्रो कूलम का, और बी के पास यहां पर जो चार्ज है वो है माइनस फाइव माइक्रो कूलम का। इसके अलावा बच्चों डी के पास यहां पर जो चार्ज है वो है माइनस फाइव माइक्रो कूलम का, और सी के पास यहाँ पर जो चार्ज है ये है प्लस टू माइक्रो कूलम का, ठीक है। तो ये सारे चार्जेस आपको दिए गए। अब क्योंकि ये एक स्क्वायर है तो इसकी साइड है टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर और टेन सेंटीमीटर। बच्चे डायगोनल्स जब कटिंग करते हैं, आप ये तो जानते हैं कि स्क्वायर में ये एंगल जो किनारे वाले होते हैं सब नाइन्टी डिग्री के होते हैं। तो इसमें अगर हम पाइथागोरस लगा दें तो A C square is equal to A B square plus B C square, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. तो यहां से आपका ए सी स्क्वायर हो जाएगा टेन स्क्वायर प्लस टेन स्क्वायर, दस सौ, दस सौ, दो सौ, तो ए सी स्क्वायर। तो ए सी की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट दो सौ, यानी under root two into hundred हो जाएगी, ठीक है बच्चों। अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। तो आप ये मान के चले कि ए सी की वैल्यू हो जाएगी under root two into hundred. अब हंड्रेड का रूट निकल के टेन आ जाएगा, ये रूट टू रहेगा तो टेन रूट टू सेंटीमीटर हो जाएगा। अब इस डायग्राम को हम दोबारा से इस तरीके से बनाते हैं बच्चों, लाइक this जो हमने बनाया था ए बी सी और डी, और यहाँ पे सेंट्रल पोर्शन है आपका। तो बच्चों आप ये मान के चलिए कि ए सी जो आया है ये टेन से टेन रूट टू आ गया है। सिमिलरली जैसे ए सी आया है वैसे ही इसका बी डी भी आ जाएगा और उसकी भी वैल्यू आपकी रहेगी टेन रूट टू सेंटीमीटर। बच्चों इस पॉइंट को ओ मान लेते हैं। तो ये डायगोनल्स एक दूसरे को मिड पॉइंट पे काटते हैं, प्रॉपर्टी है, यानी A O is equal to O C, और आप जानते हैं B O is equal to O D.
और जब ये दोनों यानी ये साइड इक्वल टू ये साइड होगी और ये साइड इक्वल टू ये साइड होगी, तो ये टेन रूट टू का आधा होंगे, यानी टेन रूट टू का आधा कितना हो जाएगा, फाइव अंडर रूट टू, ये भी हो जाएंगे फाइव अंडर रूट टू। तो ये हमने सारा हिसाब किताब निकाल लिया। अब बच्चों ये पूछ रहा है कि अगर हम यहाँ पे इस सेंटर पर वन माइक्रोकूलम का चार्ज रख दें, आप जानते हैं ए पे रखा हुआ था टू माइक्रोकूलम और सी पे रखा हुआ था टू माइक्रोकूलम, यार ये वाला टू इसको इधर रिपेल करेगा, इसी तरीके से ये वाला टू इसको इधर रिपेल करेगा, तो यानी इस पे दोनों तरफ रिपल्शन फोर्सेस काम करेंगे। अब आप देखिए भाई, इस वाले के लिए Q1 Q2 और आर स्क्वायर, तो Q1 2 microcoulomb, Q2 1 microcoulomb और आर जो है फाइव रूट टू का स्क्वायर, यानी इस फोर्स के लिए, इस फोर्स के लिए जो है Q1 Q2 2 microcoulomb 1 microcoulomb और डिस्टेंस जो है वो फाइव रूट टू, यानी ये इस पर इस तरह वाले जो रिपल्सिव फोर्सेस हैं ये इक्वल एंड अपोजिट है और इनका जो एफ नेट आ रहा है वो क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। यानी आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इस पर एफ ये वाला जो फोर्स है वो हो जाएगा के क्यू वन क्यू टू, तो वैल्यूज रख के आप निकाल के दिखा सकते हैं, हालांकि इसकी कोई जरूरत नहीं, आप ऐसे बता सकते हैं क्यू वन क्यू टू और ये इक्वल है। इसी तरीके से बच्चों अगर हम नेक्स्ट स्लाइड में, अ, बना लें ताकि कंफ्यूजन ना हो, तो ये है हिसाब किताब आपका। ये वाला डायगोनल अब हम चेक करवा देते हैं आपका। तो यहाँ पर आपको जो चार्ज दिया गया है वो माइनस फाइव माइक्रोकूलम है और यहाँ जो चार्ज दिया गया है वो माइनस फाइव माइक्रोकूलम है और ये सेंटर है ये वन माइक्रोकूलम है, ठीक है जी। तो जाहिर सी बात है ये माइनस इस प्लस को इस तरफ अट्रैक्ट करेगा और ये माइनस इसको इस तरफ अट्रैक्ट करेगा। Q one Q two minus five और वन है, यहाँ भी Q one Q two minus five और वन है और ये डिस्टेंस भी दोनों में क्या है, सेम है, यानी इस पर इधर का फोर्स और इधर का फोर्स फिर से इक्वल एंड अपोजिट है, यानी यहाँ पे भी एफ नेट क्या निकल के आ रहा है, जीरो आ रहा है। और इसी तरीके से आपने इधर वाला फोर्स भी एफ नेट क्या लिया था, जीरो लिया था। तो अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो overall F net is equal to zero हो जाएगा ऑन वन माइक्रो कूलम। तो यही आपका फाइनल आंसर है बच्चों कि ओवरऑल जो एफ नेट होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। डायरेक्शन, डायग्राम, वैल्यू सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी, आप चाहे तो एक दो स्टेप बढ़ा के वैल्यूज रख के इसको दिखा सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat>